हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टो ओर चैनल दे वर्ल्ड ओफ मेडिकोज, अवर टूडेज ड्रग इस पलसे टिला नाइकरी केंज, इसका कॉमन नेम है विंड फ्लावर, इसके प्रूवर है डॉक्टर हैनिमेंड और फैमिली है रैनिन क्यूले सी, विंड फ्लावर इतना पिर हम पलसे टिला के लेडि के साथ कर सकते हैं, कि वो भी बहुत ही सॉफ्ट हाटेड है, वेंली पलसे टिला वुमन्स रैमेडी कहां जाता है इसको, वुमन में ये बहुत अच्छा एफेक्ट देती है, लेकिन ऐसा नहीं है कि हम उसको जैंट्स में नहीं दे सकते हैं, अ मिलती है कि जिसमें हमें mental और uterine symptoms देखने को मिलेंगे देन ये थॉस्टलेस्टनेस है विट ड्राइटंग इसका discharge कैसा रहेगा थीक ग्रीन यल्लू एंड मैंसिस इसके इरेगुलर पेइनफुल होगे सप्रेस होगे डिलेड होगे स्कैंटी होगे दन नेक्स्ट इसका लिउकुर यहां में एक्रीड और बर्णिंग और क्रीमी देखने को मिलेगा इन लेबर पेइन वंड्स टूर एंड विंडो जो ओपन उसको खूले वाता वरन में अच्छा ल बिजायर और यूरिन शार्पण। इसके यह सब क्लेनीकल्स दिये हुए हमें, यह बहुत सारे में यूस्फूल है, एक्ने, बोशन, ने विंग अगएर, यह सब मीजल्स है, वेरिकूस, बेन्स हैं, फिर उसका स्पिर ओफ एक्षन, sphere of action mainly यह mucous membrane of a tongue, stomach, povelle, female genital organs में effect करता है then pathogenesis में भी क्या दिया है कि having a thick plant green yellowish discharge discharge इसका कैसा है then उसका constitution देखते है हम constitution में क्या है कि mainly जो lady है वो soft heart की एकदम हमें देखने को मिलेगी छोड़ी छोड़ी चीजों पर वो रोने लगेगी बहुत ही emotional टाइप की है ladies कैसी होगी fair and beautiful looking होगी उसकी blue eyes हमें देखने को मिलेंगे fine hair है, पतले से hair देखने को मिलेंगे, soft leg muscles होगे एनेमिक होगी chlorotic with pale face at puberty यह सब हमें देखने को मिलता है mainly ladies कैसी दिखती है तो यह female की remedy है तो उसका constitution हम उस पर से भी याद कर सकते हैं पलसेडिला patient can be compared to a race of a sheep as an antem crude to swine and arsenic to race of a horse यह one liner question में भी हमें पूछा जाता है कि इसका compare हम किसके साथ कर सकते हैं यह sheep के साथ sheep क्या होते हैं जूंड में हमें सा रहते हैं वैसे पलसेडिला लेडि भी ऐसी ही है उसको अकेले रहना बिल्कुल पसंद नहीं होता temperament इसका pull of tears है slow phlegmatic and indecisive relation with heat and cold तो इसमें हम पलसेडिला को hot और chilly दोनों drug बोल सकते हैं क्योंकि उसमें कुछ fix होता नहीं है then इसका miyasm तो souric and psychotic miyasm in the background then हम उसके guiding symptoms देख लेते हैं changeability of symptoms यह इसका main important feature है कि उसके symptoms बार-बार change होते रहेंगे जैसे कि दो stool है तो पहला और दूसरा stool दोनों में बहुत ही difference देखने को मिलेगा पहला वाला soft है तो दूसरा वाला आएगा वो hard आएगा pain में भी ऐसा ही है कभी उसको leg में होगा तो कभी उसको hand में होगा कुछ उसका pain का भी fix नहीं है चील का भी वैसा ही है थोड़ी देर में उसको जितनी ठंडी लग रही थी थोड़ी देर के बाद उतनी ठंडी उसको नहीं भी लगती है तो ऐसा ही है कि symptoms उसके बार-बार change होते रहते हैं और वैसे ही mental condition भी change होती रहती है rapidly then whipping disposition patient में बहुत ही ज्यादा whipping disposition देखने को मिलेगा वो छोटी छोटी बातों पर easily रोने लगेगा it is almost impossible to detail her elements without whipping patient अपने complaint बताते वक्त एक बार तो रोता ही है ऐसा भी कहा गया है कि जो पलसेडीला का patient होता है उसको हम कैसे पहचान सकते हैं तो जब भी अपनी complaints बताता है तो एक बार वो रोताई है लेकिन ऐसा नहीं है कि हर बार वो पलसेडीलाई हो उसके बाकी symptoms भी हमें देखने पड़ते हैं उसका भी importance देनेगा इसमें क्या होगा पेशंट को थंड तो लग रही है लेकिन वो अपनी बाडी को कवर दिल्कुल भी नहीं करेगा Closed, Stuffy, Heated Room में उसको suffocation फिल होता है Then pain में क्या-क्या importance है उसके characteristic तो pain comes gradually and disappears suddenly और pain appears suddenly and goes gradually अच्छानक से pain आएगा और दीरे-दीरे से जाएगा या फिर दीरे-दीरे से आएगा और अच्छानक से pain चला जाएगा Then pains are accompanied by chilliness, greater the pain more severe in the chill Then shifting character का pain होगा कभी one joint में होगा, थोड़ी दिर में देखेंगे तो another joint में हो जाएगा Another part में भी उसको pain होने लगेगा और उसको pain pressure से उसको relief मिलेगा, आराम मिलेगा Lying on affected side and by cold application और aggravation patient को किस से होगा कि वो painful side पर सोएगा तो होगा या फिर कोई hot application हो जाएगी तो होगा Then thirstlessness There is a thirstlessness with nearly all complaints with a dry white coated tongue Dry white coated tongue, यह इसका main feature है और patient को जब प्यास लगती है तो वो पानी पीने जाता है तो क्या होगा उसको vomiting जैसा होने लगेगा And उसके mouth में bad taste होने लगेगा Especially in the morning Morning में patient को यह complaints ज्यादा होती है Then Derangement Derangement Especially puberty में यह हमें derangement की complaint देखने को मिलती है Never been well since that time उसको क्या होगा Patient अगर आएगा तो वो हमें history देगा कि उसको जब प्यूबर्टी का time था तब से उसको derangement की problems हो रही है Menzis उसके क्या होगे बहुत ही late होंगे, scanty होंगे और suppressed होंगे Desire patient को खुली हवा पसंद है क्योंकि उसको बंद कमरे में subvocation होता है Fatty food patient बहुत ही खाता है Disagree meat, bread, milk and smoking Centrition, all consensus in a stomach Especially in a tea drinker Tea drinker में हमें यह ज्यादा देखने को मिलता है और sleep में उसको क्या होगा कि patient को ऐसे dreams बहुती डरावने आने लगेंगे यह main sleep में हमें देखने को मिलेगा और उसकी वज़े से patient बराबर से सो नहीं पाएगा और सो नहीं पाएगा तो फिर उसको सुब में उठने में भी लेट हो जाएगा Diarrhea उसको usually night में ज्यादा होता है There is a aggravation from a warm Warm से patient को aggravation An ameluration in a cold and opener Pulsatilla is one of the best remedy with which to begin the treatment of a chronic case Then उसके mental symptoms उसमें के mainly patient mild है, gentle है Amiable in character है, yielding disposition But sometimes timid too Yielding disposition का मतलब क्या होता है कि patient को दूसरों के decision से ज्यादा affect होता है और timid, timid मतलब कि patient sure मिला है Then changeability of a mental condition हमने आगे भी देखा था कि patient को changeability देखने को मिलती है वैसे mental में भी हमें ये देखने को मिलता है So there may be indifference and irritability Changeable mood She has a hypochondrical moorousness Hypochondrical moorousness का मतलब क्या होता है कि patient कोई भी चीज है उसके बार में बहुत ही बड़ा चड़ा कर बोले गया या कुछ भी सोचता है तो भी वह बहुत ही बड़ा चड़ा कर सोचता है Takes bad side of everything with disgust the patient Patient हमेसा negative thinking करेगा Consolation gives her immense comfort and relief Consolation तो patient को relief मिलेगा लेकिन इसका उल्टा किसमें है The patient is highly emotional, afraid in the evening Highly emotional है Palsetilla Fear to be alone, fear of a darkness, fear of a ghost There is a morbid fear to be alone And opposite sex उसके elements Chill, getting fit weight, eating fatty and scratchy food Ice cream, tea, coffee, abuse of mercury, unite, sulfur, chamomilla, abortion, irregular, menses, ovary and uterine trouble, warm affection in children, indigestion So, यहाँ थक इसके हमने guiding symptoms देख लिए है Then, particulars हम next lecture में देखेंगे Thank you for watching my video Share with your friends, hit the like button and subscribe this channel for get more useful videos Thank you अगर इसके आपको notes चाहिए तो आप मुझे comment section में बता सकते है Thank you